यूँ तो इन्होंने शुरुवात करी बत और चाइल आर्टिस्ट फिर बनी ये अंग्री यंग मैन की हेरोईन और उसके बाद करेक्टर रोल्स में इन्होंने जंडेगार दिये नाम अरुना इरानी अरुना इरानी का बच्पन जर्ब मुफलिसी में गुजरा हालात बहुत खराब थे पिता एक ड्रामा कंपनी चलाया करते थे और मा भी एक अभिनेत्री थी पिता फरेदुन इरानी की ड्रामा कंपनी कुछ खास कमाल नहीं कर रही थी और घर में पैसों की तंगी थी कुल मिलाकर ये आड़ भाई बहन थे और आड़ बच्चों का पेट पालना जरा मुश्किल हो रहा था इसी बीच अरुना इरानी को मौका मिला फिल्म गंगा जमना में बतार चाहिल आर्टिस्ट काम करने का इनके हाथ में कोल्डरंग की बाटल थी और मुँ में धेर सारे वेफर्स तभी उपर से दिलिप कुमार सहाब ने देखा और कहा ए लड़की डालोग बोलेगी अरुना इरानी ने कहा डालोग बोलके दिखाया और इनका सेलेक्शन हो गया दिलिप सहाब की फिल्म गंगा जमना में सन 1961 में इन्होंने काम किया और फिर सन 1962 में फिल्म अनपड़ में इन्होंने माला सिनहा के बश्मन का करदार निभाया था उसके बाद एक वक्त ऐसा भी आया जब अरुना इरानी ने छोटी मोटी भूमिकाय निभाई विल्बड़ी फिल्मों में जैसे कि जहां आ रहा फर्ज उक्कार और आया सावन जूनके यह बताओ डांसर काम करती ही तो कभी साइड हिरोईन लेकिन जब इनकी दोस्ती कमीड जोड़ी खूब जमी और इसके बाद वो वक्त आया जब मेहमुद सहाग की फिल्म बॉम्मे टुगोवा में जा मिताब बच्चन की हेरोईन बन नज़र आई सत्तर के दशक की इस फिल्म ने वाकी थोड़ा कमाल कर दिखाया था और उन आईराणी ने बड़ी मुश्किल से डांस का प्रशिक्षन लिया था और जब अमिताब बच्चन को इन्होंने फिल्म बॉम्मे टुगोवा में डांस करते देखा और उनकी घबराट देखी तो इन्हें अपने गुजरे दिन याद आते लिकिन मुश्किलातों का सामना करते हुए ये डांस कर पाई थी बच्चन साह को साथ ये नजर आएं संजोग में भी तुम जब घर खर्च के लिए एक रुपया मांगती हो तो मैं मुझे जरूत होती है तो मैं एक रुपया मांगती हूं और तुम बाराने देते हो बच्चे ना आनके फिल्म वॉमेट डुगोवा सभी को पसंद आई थी पर उसके बाद अरुना एरानी के पास कोई काम नहीं था वजा ये एक इंडस्ट्री को लगता कि इन्होंने मेहमूद सहाब से शादी कर ली और अरुना जी ने भी ये बात मीडिया के सामने खुल कर नहीं कही कि में से δोस्त हैं मैंने कोई शादी नहीं करें ज CustomALI और जो काम तेरे से नहीं होगा वह मैं करूगा मैं नोल में करें जाते हैं मृत में मैं और बन्जा मेरा पार्टनर पार्टनर चल ए इत्ती जल्दी इत्ती नजीक मता माफ करना हां माफ करना फिल्म इंडस्ट्री का यह चलन भी था अगर किसी हेरोईन ने शादी कर ली है तो उसकी फिल्में ज़रा कम हो जाया करती थी पर कोच अरसा भी था और फिर राज कपूर सहाब ने एक दिन महमूत सहाब को फोन किया और कहा यह वो लड़की कौन थी जो तुम्हारे साथ फिल यह यह अने वाली मेरे सासों में तुम्हारे लिए घर में एप्यार की प्यास नहीं ने फिल्म बोबी में एक बड़ा जबर्दस करदार मिला और इसे बाद इन्होंने कभी पलटके नहीं देखा सत्तर और असी के दशक में अरुना एरानी एक ऐसी अभीनेत्री बनकर आई जो हमेशा फिल्मों में एक मजबूत करदार निभाती थी इस कमरे में ऐसा कौन सा राज है जो आप अपनों से भी राज रखना चाहते हैं भैं अपनी उम्र के हीरो लोगों की यह मा बनकर भी नजर आई पर हर करदार में इन्होंने जी जान जोग दी इन्हें फिल्म पेट प्यार और पाप के लिए फिल्मफेर की तरफ से बेस्ट सपोर्टिंग आक्ट्रस का अवार्ड भी दिया गया राजिश्कना रहेक जीतेंद्र धर्मेंद्र रहेक अमताब बच्चन दिलप कुमार रहेक रिशी कपूर सभी की फिल्मों में अरुना इराणी नजर आती रहीं दिरे दिरे इन्होंने टेलिविजन की तरफ भी रुख किया उकुछ बड़े अनौके करदार इन्होंने टेलिविजन की दुन्या को भी दिये जैसे की मेहनी तेरे नाम की देश में निकला होगा चांद, रब्बा इश्क न होवे, वैदे ही और फेरेस दवाके लंबी है 19 फरवरी सन 2012 वो घड़ी लेकर आया इनके लिए जिसके लिए इने बड़ा गर्ब महसूस हुआ इन्हें फिल्म फेर अवार्ड्स की तरफ से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया चाहे कॉमिक सीन्स रहे के डांस या फिर रहे जबरदस्त एमोशनल सीन्स हर बार अरुना एरानी सिल्वर स्क्रीन पर खरी उतरती जकीनन ये उन गिनी चुनिया भी नेत्रियों में से हैं जिन्होंने सुनहरे दौर को बनते देखा और बदलते वक्त में भी उन्चाईयों को चूमा भारते सिन्मा के तिहास में इनका नाम हमेशा गर्द से लिया जाएगा महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री